भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI आपके आधार नंबर को लॉक या अनलॉक करने की नई सुविधा प्रदान की है। किसी व्यक्ति की आधार संख्या की गोपनीयता और सुरक्षा को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए यह कदम उठाया गया है। एक बार जब आप अपना आधार नंबर लॉक कर लेते हैं तो आप किसी भी प्रकार के आधार प्रमाणीकरण जैसे कि आधार वेरिफिकेशन हो, OTP या KYC जैसी सुविधाओं का लाभ नहीं ले सकते हैं। इससे आपके आधार का दुरुपयोग होने से बच जाएगा। पुनः इन सारी सुविधाओं का लाभ लेने के लिए आपको अपना आधार नंबर अनलॉक करना होता है। तो मित्रों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने आधार संख्या को घर बैठे मोबाइल से लॉक या अनलॉक कर सकते हैं। तो वीडियो में पूरी बने रहिए। नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका TRT in Hindi channel पर। मित्रों, मैं हरिशंकर। सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन के गूगल प्ले स्टोर में चले जाना है और वहां पे जाके एम आधार, जो कि आधार की ऑफिशियल वेबसाइट है, उसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कर लेने के बाद इसे ओपन करना है और इसमें एक प्रोफाइल जनरेट करनी है अपने आधार कार्ड से। तो आधार कार्ड से प्रोफाइल कैसे जनरेट करते हैं, इस पर वीडियो पहले से बनाया गया है, उसकी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और यहाँ आई के बटन पर आप क्लिक करके भी देख पाएंगे। तो जब आप इसमें अपना आधार कार्ड इनरोल कर लीजिएगा तो सबसे पहले आपके प्रोफाइल में आपका नाम और आपके आधार कार्ड का लास्ट चार, चार डिजिट और आपका फ़ोटो दिखाई पड़ता है। बस आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इंटर करने के लिए एक पासवर्ड चाहिए, जो कि पासवर्ड आपने खुद बनाया होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको आपका आधार कार्ड दिख जाएगा और नीचे में ही आपको पहले ऑप्शन में सेट आधार लॉक का ऑप्शन मिल जाता है। आपको सिंपली से इस सेट आधार लॉक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है V I D is mandatory for Aadhaar lock या unlock. In case you have forgotten और lost your V I D, you can send an S M S to one nine four seven R V I D last four digit of your Aadhaar, example R V I D इतना। यानी कि अगर आप ऐसे केस में अपना वी आई डी भूल जाते हैं तो आपको उन्नीस सौ सैंतालीस नंबर पर एक एस एम एस करना है, जिसमें कि कैपिटल अक्षर में लिखना है आर वी आई डी और आपके आधार कार्ड की चार अंक स्पेस देके और उसे सेंड कर देना है। यह इंपॉर्टेंट नोट भी पढ़ने वाली बात है। इसमें कह रहा है कि dear resident, after locking Aadhaar you will not be able to perform authentication using Aadhaar number, however authentication may be performed using V I D. यानी कि आप किसी भी प्रकार के आधार कार्ड की ऑथेंटिकेशन का लुत्फ नहीं ले पाएंगे बिना आधार कार्ड को अनलॉक किए। आप वी आई डी के द्वारा यह प्रक्रिया कर सकते हैं। आपको यहाँ पे सिंपली से ओके करना है और फिर यहाँ पे लिखना है गेट वर्चुअल आईडी। अगर आपके पास वी आई डी है तो कोई यहाँ पे आई है वर्चुअल आईडी लिखिए, अगर नहीं है तो गेट वर्चुअल आईडी पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे आपका आधार नंबर ऑटोमेटिक दिखाई पड़ जाएगा। फिर ऊपर में जो कैप्चा कोड लिखा हुआ रहता है, जैसे यहाँ पे 2492 लिखा हुआ है, उसे दर्ज करके रिक्वेस्ट OTP पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपके मोबाइल नंबर जो कि रजिस्टर है आधार कार्ड से, उस पर एक OTP आ जाती है, जैसा कि मेरा आ चुका है 757849। उस OTP को दर्ज करने के बाद आप वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद आपका वर्चुअल आईडी यहाँ पे दिखाई पड़ जाता है। तो इस वर्चुअल आईडी को आप चाहे तो लिख सकते हैं या आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लिया। उसके बाद आके आपको आधार लॉक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखिए आपका नाम, आपका आधार कार्ड संख्या और आपकी जो पिन कोड है यह ऑटोमेटिक फ़ोन में जनरेट हो जाती है। उसके बाद सिर्फ आपको कैप्चा कोड यहाँ पे फिल करना है, जो भी लिखा हुआ है 8240। कैप्चा कोड लिखने के बाद आपको फिर से रिक्वेस्ट OTP पर क्लिक कर देना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर फिर से एक OTP आ जाती है, उस OTP को दर्ज करके आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, this Aadhaar is locked, your Aadhaar number is successfully locked, use V I D for authentication. Important note, यहाँ पे जो बातें मैंने आपको पहले बताई है वही इंपॉर्टेंट नोट्स में है। आप यहाँ पे सिंपली से आप गो टू माय आधार पर क्लिक करके आप होम पर आ सकते हैं और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि आपका आधार कार्ड लॉक दिखाई पड़ रहा है। ये कुछ इस प्रकार से आप अपने आधार को लॉक कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आधार कार्ड को फिर से अनलॉक कैसे किया जाए। फिर से आपको एम आधार को ओपन करना है सिंपल इसे, और अपने प्रोफाइल पर क्लिक करके पासवर्ड के द्वारा ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद सेट आधार लॉक जो लॉक किया हुआ है आपको सिंपल इसे फिर से उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है do you wish to unlock your Aadhaar, तो इस पर येस कर देना है। येस करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको वी आई डी मांगा जा रहा है। जो वी आई डी आपने लिखा होगा या आपने स्क्रीनशॉट लिया होगा। अपना वी आई डी डालने के बाद कैप्चा कोड को आपको फिल कर देना है और सेंड OTP पर फिर से क्लिक करना है। अब जो आप रिक्वेस्ट OTP करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर फिर से OTP आ जाती है। OTP दर्ज करने के बाद आपको वेरीफाई कर देना है। बस हो गया। This Aadhaar is unlocked, your Aadhaar number is unlocked successfully. अब फिर आपसे गो टू माय आधार पे जाना है और इस पे रिफ्रेश होने का कुछ सेकेंड तक वेट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेरा बायोमेट्रिक लॉक्ड है और आधार कार्ड जो मैंने कि लॉक किया था अब वह ऑन अनलॉक हो चुका है। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने स्मार्टफोन से ही घर बैठे हुए अपने आधार कार्ड को लॉक या अनलॉक कर सकते हैं बिना किसी देरी के। तो मित्रों उम्मीद करूंगा कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को अपने मित्रों तक शेयर कीजिए, अपने परिजनों तक शेयर कीजिए, ताकि आपके आधार कार्ड का कोई भी दुरुपयोग ना कर सके। इसलिए चाहिए कि आप अपने आधार कार्ड को हमेशा ही लॉक रखें अपने स्मार्टफोन के द्वारा। जब भी इसकी ज़रूरत हो तो आप उसे अनलॉक कर लें।